नमस्कार दोस्तों आप सबका स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल पीसेसंपी टेक में दोस्तों आज हम देखेंगे कैसे आप पीसेसंपी टेक मुबाइल एप का यूज़ करके सेल रिपोर्ट चेक कर सकते हैं अगर मल्टिपल काउंटर चल रहे हैं तो मल्टिपल काउंटर वाइस सेल भी आप देख सकते हैं और सिंगल काउंटर वाइस सेल भी आप देख सकते हैं फ्रॉम डेट टू डेट की फैसिलिटी है कि इस डेट से इस डेट के भी सिल देखनी हो तो वो भी आप देख पाएंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि कैसे आप यूज करेंगे पीसे संपी टेक मोबाई अप को सबसे पहले हम सबसे पहले हम जो रिटेल बिलिंग सॉफट हम आइटेमेट करेंगे इस तरह से बिल में हमने तीन आइटेमेट कर दिया और यहां देख पा रहे होंगे राइट साइड में बिल नंबर 7636 शो कर रहा है देन हम बिल को सेफ कर देंगे उसके बाद हम मोबाईल में PCSNP Tech App को ओपन करेंगे यह PCSNP Tech App है इसको हमने ओपन किया ओपन करने के बाद यहां पर यूजर आईडी and password enter करेंगी enter करनी के बाद यहां पर आपको option दिख रहा होगा sell report का third row में first kolumn sell report पर खरेंगे sell report में click करता ही जो point of sale है यहां पर multiple point of sale चल ले किन हम जो default point of sale है उससे चेक्क करेंगे तो default point of sale से हमको जो भी salad कर रहे हैं आज वो दिख जाएगी चाहे वो किसी भी point of sale से हुई हो तो from date select करेंगे 24 और sale report पे click करेंगे तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे 3 bill दिखा रहे हैं 7634, 7635, 7636 और total sale 723 की show हो रही है अब हम एक bill और बनाते हैं फिर देखेंगे कि यहाँ पे अभी 3 bill दिखा रहे हैं तो क्या यह mobile app में 4 bill दिखाएं गेगी नहीं इस तरह से यह bill का number जो हम बना रहे हैं इसका number 7637 है और total amount इसका 165 है अब हम इसे save कर देंगे save करने के बाद हम sale report में दुबारा mobile app में जो sale screen खुली है उसमें sale report में दुबारा click करेंगे click करते ही देख भार होंगे आप यहाँ पे 4 bill दिखा रहे हैं अब उसका total भी change हो गया 888 आ गया अगर आपने अब किसी particular bill पे click करेंगे तो उस bill में जो जो items sale की हैं वो आपको show हो जाएंगे जैसे मैं यहाँ पे click करता हूँ 7635 वाले bill पे तो जो जो items थे उसके अंदर sale किये थे वो आपको यहाँ show हो गये किसी और bill पे click करेंगे तो वहाँ के जो item थे वो आपको दिख जाएंगे किसी और बिल पर click करेंगे तो उसके अंदर के जो भी items थे वो आपको show हो जाएंगे इस app का use करके जितने भी business owner हैं वो current time में जो भी sale चल रही हो वो देख सकते हैं without using retail billing software retail billing software जो है counter में जो भी cashier या operator है वो use कर रहे होंगे और जितने business owners जो भी business owners हैं वो mobile app के through use करके यह देश सकते हैं कि इस समय क्या-क्या कितने की sale हो गई है कौन-कौन से कितने-कितने bill कट गए है thanks for watching this video have a nice day